हेलो आप्रिवान वेलकम बैक वीवर्स कैसे हो आपसा लोकाईज उमीद करते हैं स्वस्त होंगे अपना ख्याल रख रहे होंगे वीवर्स आज में आपके लिए एक और न्यू रिडिंग करने वाले हैं आपके परसन की एक परसन की करेंट एनरजी करेंट फिलिंग्स देख सब्सक्राइब करें अगर आप परसनिंग लेना चाहते हैं तो वीडियो में नंबर पर आप मुझे कांटेट कर सकते हैं यह वाट्स आप नंबर आप इस पर अपना वाट्स आप मैसे सेंड कर सकते हैं आपके जो परसन है उनके मन में आपको लेके क्या चल रहा है वो आपको लेके क्या फील कर रहे हैं क्या सोच रहे हैं प्लीज उनिवर्स एंजल समय बताएं वो मेरे वीवर्स को लेकि इनके पार्टनर्स क्या सोच रहे हैं, उनके मन में क्या चल रहा है, वो क्या चाहते हैं, तीन के जर्वेरोस क्या क्या उक्या तक टॉक्या प्सक्राइवाद् तक प्सक्राइब अचत्स हां। प्लीज उनिवर्स अन्गार्स को चलिरफाई करें उनिवर्स अन्गार्स को चलिरफाई करें hmm exhaustion we have the nothingness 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 is nothingness okay ordinaryness we have the success transformation and the change okay bottom say at the head turning in and the full full yeah be full okay so first let me tell you something that I have come here this is all sign collective reading you can see this reading so we have Gemini Libra, Mythun, Tula, Kumrashi, Cancer, Scorpio, Pisces, Kark, Vrishik and Meen Rashi and Taurus, Virgo, Capricorn, Vrishav, Kanya, Makar, Rashi, Aries, Leos, Agittarius, Metsing, Dhanu Rashi okay so see all of them are present all elements here so there are all elements here so there are no branches here so there are no branches here so there are no branches here if I can talk about numbers, number 1 2 3 okay so I see some date over 29 okay so I see 29 नाइन है थ्री नंबर यहां पर बहुत स्टॉंग है ठीक है फाइफ नाइन एट सिक्स ट्वैल थर्टीन टैन फाइफ फोर यह कुछ नंबर्स हैं जो यहां पर नसर आते हैं ठीक है आप चलिए रीडिंग स्टार्ट करते हैं देखते हैं आपके पॉरसन आपको लेकर क्या कर रहे हैं क्या कहते हैं देखो वीवर्स एक बात तो क्लियर है ठीक है वो यह कि आप दोनों की बीच में आप और आपके पार्टनर के बीच में सिच्वेशन में यह नहीं कह सकती कि बहुत अच्छी चल रही है ऐसा भी नजर आता है कि यह जो परसन है ना इसने यह पर्ट जूट बोलना, मैनुपलेशन, छुप छुप के कुछ ऐसे काम करना जो उनको नहीं करने चाहिए इन चीजों पर बात हुई है ठीक है आपके परसन के साथ में और ऐसा नजर आता है जैसे कि जब से इस परसन की बात हुई है इस परसन ने मतलब रप्लाइ नहीं किया आपक मतलब बहुत जदा कैजूली ले लेना और मतलब ऐसा फील कराना आपको कि ये कुछ था ही नहीं ये कोई मैटर था ही नहीं या फिर इनकी कोई गलती थी ही नहीं और एकदम से लाइटली हो करके मतलब जैसे होता है कुछ लोग होते हैं कि लड़ाई बड़ाई करते हैं और बिदम से निकल जाएंगे अपने लाइफ में अपने आपको जैसे जो इन्वाल्व कर लेंगे मेभी किसी के साथ में इन्वाल्व कर लेंगे या फिर किसी के साथ में कनेक्ट हो जाएंगे घुमना फिरना मोज मस्ती करना और अलग अलग काम करना तो somewhere इस person ने आपको यही दिखाया कि तुम जाहें जो भी feel करो ठीक है या तुम जो भी कहो मुझ पे कोई फर्ख नहीं पड़ता ठीक है आपके साथ मैं ऐसा हुआ होगा मतलब बिल्कुल careless person हो जाना बिल्कुल ऐसा दिखा देना जैसे कि उसको इस रिष्टी के तूटने का अफसोस नहीं है इस रिष्टे में जो उन्होंने गलतियां करी है उनको उनको लेके कोई पश्तावा नहीं है और यह अपनी गलतियों को मान भी नहीं रहे है ठीक है अच्छा है वो मेल हो फीमेल हो पर्ट येस आपके साथ में मुझे ऐसा ही नजर आगा है अब मैं वीवर्स यहां पर देखूँ कि जब से आपके person आपके साथ में ऐसा करके गई है आपने भी क्या किया फिर आपने भी अपने आपको जैसे की कहते ना समेटने की कोशिश की है मैं समेटना कहूंगी क्योंकि आप बहुत साथ बिखर गए थे तूट गए थे इस परसंगे विवार की विजए से और आपने आपके अंदर बहुत सारी खयाल आ रहे थे बहुत सारी बाते चल रहे थे आपके person को सच में कोई फरक नहीं पड़ रह पर आपने पड़ता की इसने क्या किया क्याने किया है या वो efforts भी नहीं लगाना चाहते हैं इस रिश्ते के अंदर मितलब सामने से आगे एक भार भी ये नहीं स्वारी बोलते हैं या फिर सामने साके इस रिश्ते को लेकि कुछ बात करें ये सारी चीज़ आपके अंदर च लेके उसके एटिटूड और बिहेविर ने आपको बड़ा परशान किया है ठीक है अब जो यही रीडिंग वीवर्स यहां पर आ रही है वो यह दिखाती है कि यह जो परसन है यहां यह केर-फरी तो हुए ठीक है यह इन्होंने ऐसे ही दिखाया कि तुम्हें जो फील करना है करो मैं तो चली युजिक को चला है अपनी लाइफ में लेकिन करेंट्ली रॉइवच्म Κुछ लोग को आलए asks युज कुछ वहीं में और लोग लीन AVT एक white , युज 2 हह धें इनको अहसास तक नहीं है कि इनकी जो गलतिया वा पकड़ी जा रही है लेकिन यह धड़ाले से मतलब ओवर कॉंफिटेंस में आके यह कर रहे हैं और इनको इतना एतवार है खुद के ओपर कि जैसे यह चीजे सामने आएंगी नहीं बट आनी तो है गलतियां सामने आने से इनको की जो बाहना से आएं ठीजो नहीं है वाली नहीं द गलतियां था खांग। You can see, looking अपने कारणामों को लेके, कारणामे जो भी इनके हैं, अब इनके जो इकारणामे इनके बारी बढ़ते हैं, मुझे आप नजर आ रहे हैं, कैसे कि इनकी लाइफ में वीवर्स कुछ ना कुछ तो ऐसा हो गया है, जिस से जिस चीज को लेके बहुत सदा ओवर कॉन्फिटनें थे, बहुत सदा शूर थे, और आपको फुल इग्नोर कर रहे थे, ठीक है, कि अब इनको जोरती नहीं पड़ेगी आपकी, या फिर आपके साथ की, या फिर आपके साथ में रिष्टा बना के इनको करना गया है, ठीक है, जाने तो, जाती है तो जाए, मुझे मेरे पास तो अनेदर आप्शन है ना, या फिर मुझे क्या फरक बढ़ता है, मेरे पास तो अनेदर परसन है यहां पर ठीक है, ठीक है, यहां पर इनको फूचर नहीं आ रहे है, ठीक है, यहां पर कुछ ना कुछ गड़बड हो गई है, आपके परसन की लाइफ में, और उनके साथ में, आपके रिष्टे में, अब इस समय मतलब ऐसा हो गया है, जैसे कि हर जी ब्लैंक हो गई है, ठीक है, इनको समझ में ही आ रहा है, कि यह सिचुएशन को मैं कैसे डील करूं, ठीक है, यहां यानि मेरी लाइफ में पूरा अंदकार चाह गया है, इस परसन की लाइफ में, अग इनको निकलने की कोशिश कर रहा है, तो बिना सजा मिले, यह कैसे बच सकते हैं, यह जो परसन नहीं तो बचने सकते हैं, तो यहां पर नज़र आ रहा है, इस परसन की लाइफ में, एक भूचाल सा आ गया, बहुत बड़ा चेंज आ गया है, और इस परसन की लाइफ में, य दाए आप सकते हैं एक दाए यह जग उज़ किसी फोड़ हो तक भी कंतों इसने और किसी यह दो किकी मत चक्रक्राइब के लिगा शुर्चाू Kita आप सबस्क्राइब करते हैं मैं आपको बता दूं या तो यह आपर को देंगे जल रहे हैं तो इस वह Stevens को धेकर आपको जल रहे हैं व्लैक। चाहि एज लग्र guys, क्रस्हप करना फम्लतो और यह पsinला हो पार रिक्त बिल् самых सब्सक्रास्टार हैं skraikkahal ou आपको देख देखने पे साथ लिए में आपका जो कह सकते ना इस परसन को आप ऐसा कुछ कर कर दिखा दोगे जिस वज़े से यह जो परसन है यह आपको फिर से पाना चाहेंगे एक सिच्वेशन तो यहां पर यह बनती है दूसरा विवर्स यह हो सकता कि जो जो परसन जिसके साथ में यह बरसन चल रहे थे कोशिश कर रहे थे जिसका हाथ थाम लिया था आपका हाथ चुड़के उसके लाइफ में को इन एदर परसन आ गया है ठीक है तो यही तो सिच्वेशन भी वर्जिया पर अगर हम देगे इस परसन को यही चीजे हो रही है कि किसी को देख रहे हैं किसी के साथ में एकुष्यक्त मुझ भी बॉजबों चेयर एक गरते हैं परसों किसी की साथ में देख लिया है और इस परसन को यह समझ में नहीं आ रहा है कि अब वो करे दो करे क्या उनकी खुद की लाइफ यहां पे खिल गई है पूरी तरह से जिसे नीव भरोसे की इस परसन की या फिर इस परसन का जो एक खुद पर भरोसा था वो तूट गया वो डगमगा गया है अब यह जो परसन कि यह समझ नहीं पा रहे है कि यह इस कनेक्शन में ठीक है कैसे वापिस आए दोनों ही हालातों में बात तो वही आगे घूम फिर के इंसान को चक्र तो वहीं लेके आगे जहां से चरू श्रू हुआ था तो यह चल रहा है वीवर्स अगर हम देके नहीं दो दो जगा फूल इनर्जी आई है ठीक है यह दो दो जगा फूल एनर्जी ऐसी ही नहीं आई है देखो यह इनर्जी आने का सीथा सीथा एक ही मतलब है कि इंसान जहां से चला था वहीं पर आके फिर से आज खड़ा है और अपनी लाइफ में उसने कुछ नहीं पाया ओल ओवर उसने अगर द देखने हूं तो एक डिजास्टरी नजर आता है करेंटली जो सिच्वेशन हमारे बास आई है मैं आपको वही बता रही हूं अगर मैं आपको यहां पर बॉटम के कार्ड दिखा हूं तो बॉटम के कार्ड यहां पर क्या कहते हैं बियोंड दे लियूजन कंपारिजन फाइ के बियों रीटTT कई छिञा थाओं और जाओं पर यहां पर रूट जो आपको थिखांग आपको यहां प्रमंगा थाप खाले आप कैसे थे या अब आप कैसे हो पहले र고न पैले इनके इस्तितिती कैसी वरवाणा थे हैं तो फारे तो खाईब में आपकरग लिजम हाई लि आपके person इस situation में पहुंचना चाहते हैं बट क्या इस person को देखे आपको लग रहा है कि ये state तक पहुंच पाएगा ये पहुंच पाएगी नहीं क्योंकि इस person का कहीं न गई life में इस समय बहुत उठा पटक चल रही है struggle चल रहा है और ये person अगर मैं आपको बात करों क्योंकि आपने इस person की बहुत सारी बात इसी थी जो आपने खून के घूट पी लिए इस person आपको मतलब कहने सुनने के बाद में आप इनको गल्तियां गिनवा रहे थे और ये इग्नोर कर रहे थे आपसे लड़ाई करके आपको उल्टास देता बोलके यही चले गए कि ठीक है आज से तुम्हारा मेरा कोई रिष्टा नहीं है फिर आपने मैंने बोला था आपने अपने आपको स व hazardous life ओव आपसे और फिमेल इना में और आपको बाद में आपको सब्सक्राण की आपने है क्योंकि नेकिसले इना में आपसे भी स्चिति में तो यह भी डोलों से खूछः जहां है कि यहां फिलिंग को भी से अन अनोसफे हैं आपको लेकिश में चाहिए निलिकि आपको ल आप के साथ में अपने चीछे, हम आपके इस इस सथी आप महीं से नहीं से हमेद आहा Jewish men ठीक है? ओकी, so, let's see आपके लिए देखते हैं इंजल्स क्या गायदेंस देते हैं अम धहापर गायदेंस देख रहे हैं जिस भी एंजल में यह फेथ हैं आप उनको बुलाएं प्लीज उनिवर्स एंजल्स हमें बताएं मेरे विवर्स के लिए आपकी क्या guidance है प्लीज हमें बताएं मेरे विवर्स के लिए आपकी क्या guidance है okay so let's see meditation meditation अगर आप meditation कर रहे हो तो बहुत अच्छी बात है अगर नहीं कर रहे हो तो meditation करो ठीक है somewhere आपको इसी state में जाना है आपको ये चीश स्टेंट आइए ना की, आपको इसी स्टेंट में जाना है जहाँ आपको आपको बहुत सारी बातों से आपको मुप्ति मिलेगी, मतलब बहुत सारी सवाल अगर आपके मन में चल रहे हैं, तो इनका अंसर आपको और ऑन में अैंजल्स देंगी, चीक है या फिर आने वाला मेरी मेरी लाइफ कैसी होगी मुझे move on करना है या रुखना है इस तरह से बहुत सारे questions हो सकते हैं तो हरे का answer आपके खुद के भीतर है चीक है उस चीज़ को आपको connect करना होगा big happy changes ठीक है आपकी life में universe कह रहे हैं कि angel से अगर आप meditation में हो connect कर रहे हो तो आपको answers भी मिलेंगी और आने वाला जो समय है आपके question का अगर कोई answer है तो वो यह है कि आने वाला समय आपके life में changes लेके आ रहा है लेकिन वो changes रहेंगे अच्छे और बहुत ही बड़े level पे ठीक है last message आपके लिए romance तो आपको आपका प्यार जो है ठीक है प्यार क्या है प्यार यानि true love जो आप deserve करते हो अब मैं यह नहीं कह रही है कि अभी आपका यही प्यार होगा ठीक है लेकिन हाँ यह जरूर है आपकी इस किसमत में प्यार बहुत है आपको जो प्यार करने वाला मिलेगा या मिलेगी वो आपको ट्रू लव करने वाला मिलेगा ठीक है तो यूनिवर्स से अगर आप पूछ रहे हो कि क्या मुझे सच्चा प्यार करने वाला कोई मिलेगा ठीक है क्या मेरी लाइफ में कोई ऐसा पार्टनर है तो यूनिवर्स कह तुम्हैं यहां है तुम्हें इस तरह से किसी के लिए तडपना नहीं पड़ेगा कोई ऐसा तुम्हारी लाइफ में जरूर मैं भेजूंगा यह भेजूंगी कि जो तुम् deserve करते हो ठीक है जिसके लिए तुम्हें sacrifices ना करने पड़े लेकिन जो तुम्हारा हमसफर बनके कंदे से कंधा मिला के तुम्हारे साथ चले ठीक है तो universe की तरफ से यह आपके लिए message आया है as a guidance as advice तो viewers trust रखो universe कहा रहे हैं trust रखो ठीक है थोड़ा वक्त जरूर लग रहा है लेकिन आने वाले समय काफी बहतर रहेगा और जब बहतर होगा ना तो भी इंजल को याद रखना उनको भूलना नहीं ठीक है तो उनको अमेशा याद रखना क्योंकि वही है जो divine light की तरह आपके साथ है और आपको मार्ग भी दिखाएंगे आने वाले समय में आपके लिए अगर आपसे रीडिंग वीवर्स यहाँ पर राजनेट हुई है तो इसे क्लेम करें वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें ऐसी और वीडियो के लिए जली मिलते हैं नेक्स रीडिंग में